Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम इस वाले बोर्ड की वायरिंग करना सीखेंगे। काफ़ी टाइम से मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैं इस बोर्ड की वायरिंग करके आप लोगों को दिखाऊं। तो इसमें मैंने एक MCB ली है, पावर को शो करने के लिए इंडिकेटर लिया है, दो सॉकेट लिए हैं और सॉकेट्स को ऑन ऑफ करने के लिए दो स्विचेस लगाए हैं। तो चलिए अब हम इसकी वायरिंग करना सीख लेते हैं। इससे पहले थोड़ा मैं मेरी ई बुक के बारे में बता देती हूँ। अगर आप एक ITI student है, बीटेक स्टूडेंट है, डिप्लोमा स्टूडेंट है, इलेक्ट्रिशियन का काम सीख रहे हैं या इलेक्ट्रिशियन का काम सीखना चाहते हैं तो ये बुक आपके लिए एक बेस्ट बुक है। इस ई बुक में आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक का सारा डाटा देखने को मिलेगा। सारे के सारे सर्किट डायग्राम आपको HD quality में देखने को मिलेंगे और सारे सर्किट डायग्राम आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक के देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये बुक आपको PDF format में देखने को मिलेगी।
तो आप बेझिझक इसे परचेज़ कर सकते हैं। प्राइस इसका मैंने बहुत ही कम रखा है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दिए हुए लिंक से आप इसे डायरेक्ट परचेज़ कर सकते हैं।
तो गाइज़, अगर हमारे स्विच बोर्ड में MCB लगी है तो सबसे पहले हम MCB की वायरिंग करते हैं, क्योंकि MCB हमारे सर्किट को ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन देती है। तो चलिए सबसे पहले हम MCB की वायरिंग कर लेते हैं। उसके लिए लेना है हमें एक फेज़ वायर और MCB के इनपुट में कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर हम इस वायर को कनेक्ट कर देते हैं। तो MCB के इनपुट में हमारा फेज़ वायर कनेक्ट हो गया। अब MCB के आउटपुट से निकल के फेज़ वायर स्विचेस के नीचे वाले टर्मिनल्स पर चला जाएगा। साथ ही हम हमारे इंडिकेटर की भी फेज़ वायरिंग कर देते हैं। तो इंडिकेटर का एक वायर हमें ले लेना है और इसे हम MCB के आउटपुट वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। तो MCB के आउटपुट से फेज़ वायर हमने इस स्विच में कनेक्ट कर दिया। अब हम इन दोनों स्विचेस को आपस में कॉमन बना लेते हैं। तो दोनों स्विचेस को हमने आपस में कॉमन बना लिया है। अब हम स्विचेस को सॉकेट्स के साथ कनेक्ट कर देते हैं। तो स्विचेस को सॉकेट्स के साथ कनेक्ट करने के लिए सॉकेट के L वाले टर्मिनल से स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल पर हम एक फेज़ वायर कनेक्ट कर देंगे। इसी तरीके से इस वाले सॉकेट के L वाले टर्मिनल से हम स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल पर एक फेज़ वायर कनेक्ट कर देंगे। तो गाइस, फेज़ वायरिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इनकमिंग न्यूट्रल के लिए इस न्यूट्रल वायर को यहाँ पर सॉकेट के N वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देते हैं। इनकमिंग का फेज़ वायर हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया MCB के इनपुट में और न्यूट्रल वायर हम यहाँ पर सॉकेट के N वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देते हैं। फिर इसी सॉकेट के N वाले टर्मिनल से इस सॉकेट के N वाले टर्मिनल को न्यूट्रल वायर से कॉमन बना लेंगे।
तो गाइज इतनी न्यूट्रल वायरिंग हमारी हो गई है। अब हमारे इंडिकेटर की न्यूट्रल वायरिंग रह गई है। तो इंडिकेटर के इस दूसरे वाले वायर को हम यहीं पे सॉकेट के एन वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरीके से हमारे बोर्ड की फेज और न्यूट्रल वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो गाइज हमारे बोर्ड की फेज और न्यूट्रल वायरिंग कंप्लीट हो गई है। अगर आपको इस बोर्ड में अर्थिंग वायरिंग करनी है तो ऊपर वाले दोनों टर्मिनल यानी कि सॉकेट्स के ऊपर वाले दोनों टर्मिनल अर्थिंग के टर्मिनल होते हैं। यहाँ पर आपको एक ग्रीन कलर का अर्थिंग के लिए वायर कनेक्ट कर देना है। तो इस तरीके से हमारे बोर्ड की वायरिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो गाइज अब हम हमारे बोर्ड को टेस्ट कर लेते हैं। बोर्ड को टेस्ट करने के लिए पीछे से सप्लाई को मैंने ऑन कर दिया है। अब हम MCB on करते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने MCB को ऑन किया इंडिकेटर में पावर आ गई है। तो अब हम हमारे सॉकेट्स को भी टेस्ट कर लेते हैं। और सॉकेट को टेस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पर लैंप लिया है। सिंपली हम हमारे सॉकेट में लैंप को लगा लेते हैं और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से हमारा सॉकेट वर्क कर रहा है। इसी तरीके से हम दूसरे वाले सॉकेट को भी टेस्ट करके देख लेते हैं। तो ये सॉकेट भी अच्छे से वर्क कर रहा है। अगर हम MCB को कट कर देते हैं तो बोर्ड से हमारी सप्लाई बिल्कुल कट हो जाएगी। तो अभी आप देख सकते हैं। और जैसे ही हम MCB को दोबारा से ऑन करते हैं तो हमारी पावर दोबारा से हमारे बोर्ड में आ जाएगी। तो गाइज इस तरीके से आप इस वाले बोर्ड की वायरिंग करना घर पे ही आसानी से सीख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.